तो आज हमारा अगला वीडियो है Semiconductor Laser. दोस्तों हमारा एम है आपको एग्जाम के पॉइंट से नोट्स प्रोवाइड कराना, इसलिए कभी-कभी कुछ स्टूडेंट्स कंप्लेन करते हैं कि सर आपके नोट्स में कोई चीज डिटेल से नहीं रहती। एक्चुअल में हम आपको एक कंपैक्ट फॉर्म में नोट्स प्रोवाइड कराते हैं ताकि आप उसको स्टडी करके एग्जाम में नोट कर सकें, एग्जाम में लिख सकें। दोस्तों Semiconductor Laser जो है ये पेयर एनिहिलेशन के प्रिंसिपल पे डिपेंड करता है। पेयर एनिहिलेशन क्या है कि जब इलेक्ट्रॉन होल के साथ कोलाइड करता है तो वो डिसअपियर हो जाता है और एक फोटॉन का एक पेयर प्रोड्यूस होता है, a pair of photon produce होता है। जो Semiconductor Laser है ये पीएन जंक्शन डायोड का ही मिलके बना होता है, जो कि लगभग सिलिकॉन, जर्मेनियम या गैलियम आर्सेनाइड या गैलियम इंडियम आर्सेनाइड फास्फेट इनका मिलके बना होता है। इसमें ये एक ऐसा डिवाइस होता है कि जब इसमें electric field, electric current flow करते हैं तो इसमें ओसिलेशन होता है और जिसके थ्रू एक करंट फ्लो होता है और आपको Laser मिलता है। इसकी जो फिनोमिना है वो पीएन जंक्शन डायोड का जो फॉरवर्ड बायस का फिनोमिना है लगभग उसी तरह का होता है, क्योंकि सेमीकंडक्टर डायोड में जो पीएन जंक्शन डायोड यूज किया जाता है वह फॉरवर्ड बायस में होता है। फॉरवर्ड बायस का मतलब होता है कि बैटरी का positive terminal PN junction diode के पी टाइप सेमीकंडक्टर से और बैटरी का negative terminal PN junction diode के एन टाइप सेमीकंडक्टर से कनेक्ट किया जाता है। इस कॉम्बिनेशन को फॉरवर्ड बायस कहते हैं। अब इस Laser का कंस्ट्रक्शन जैसा कि हमने अभी अभी बताया, इसमें कंडक्शन बैंड में बहुत अधिक इलेक्ट्रॉन होते हैं और वैलेंस बैंड में बहुत सारे होल होते हैं। इस तरह से एक पॉपुलेशन इन्वर्शन बन जाता है कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड के बीच में, क्योंकि कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं, वैलेंस बैंड में इलेक्ट्रॉन कम होते हैं। और ये इलेक्ट्रॉन होल जब कंबाइन होते हैं तो फोटॉन रिलीज करता है और इस तरह का जो फोटॉन रिलीज होता है वह इलेक्ट्रॉन को स्टिमुलेट करता है, एक्साइटेड करता है और वह इलेक्ट्रॉन फिर से होल के साथ रिंग कंबाइन हो जाता है और इस तरह से एक स्टिमुलेटेड इमिशन का एक चेन रिएक्शन मिलता है जो कि Laser लाइट प्रोड्यूस करता है। इसमें जो Laser लाइट के फोटॉन है, कुछ फोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाते हैं वैलेंस बैंड में और कुछ कंडक्शन बैंड में एब्जॉर्ब हो जाते हैं और इस तरह से स्टिमुलेटेड इमिशन में एक नेट पॉपुलेशन इन्वर्शन मिलता है।
दोस्तों, इसमें जो पीएन जंक्शन डायोड है उसको एक कैविटी के अंदर, रेजोनेंट कैविटी के अंदर बंद कर दिया जाता है। क्योंकि इसमें जो सेमीकंडक्टर यूज करते हैं उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लगभग 3.6 हो सकता है। इस अर्थात इसका जो क्रिस्टल एयर इंटरफेस का जो रिफ्लेक्टिविटी है वो बहुत अधिक होता है। इसमें जैसा कि हमने बताया कौन कौन सा मटेरियल यूज होता है वो लिखा हुआ है। अब इसमें एक डबल हेटेरोस्ट्रक्चर डायोड होता है, इसका भी यूज कर सकते हैं, जिसका हम रूम टेम्परेचर पे यूज करते हैं। दोस्तों, इसका जो सिस्टमेटिक डायग्राम है Laser डायोड का वो दिखाया गया है कुछ इस तरह से। यहां पे ये P type semiconductor, N type semiconductor है, ये पीएन जंक्शन डायोड है। यहां से पी टाइप में ये पॉजिटिव टर्मिनल दिया गया, एन टाइप में निगेटिव टर्मिनल दिया गया। जब यहां से हम फॉरवर्ड बायस करंट देते हैं तो पी टाइप के जो होल हैं वो पॉजिटिव टर्मिनल से रिफ्लेक्ट होके जंक्शन की ओर जाते हैं और निगेटिव टर्मिनल के कारण एन टाइप में जो इलेक्ट्रॉन की मेजॉरिटी होती है वो रिफ्लेक्ट होके जंक्शन की ओर जाता है और इस तरह से जो पीएन जंक्शन है काफी थिन हो जाता है। एक फिक्स्ड फिक्स्ड इलेक्ट्रिक फील्ड से ज्यादा अप्लाई करने पे ये जंक्शन का जो कोवेलेंट बॉन्ड है वो ब्रेकअप हो जाता है और लगभग सभी एटम एक्साइटेड पोजीशन पे आके Laser आउटपुट देते हैं। तो ये हो गया इसका सिस्टमेटिक डायग्राम। अब दोस्तों ये वर्किंग है, जैसा कि हमने बताया कि PN junction diode forward bias में काम करता है। इसमें पी रीजन जब ट्राइवेलेंट को और पेंटावैलेंट की डोपिंग की जाती है तब आपका PN type, P type semiconductor और एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है, जैसा कि हम P type N type semiconductor के वीडियो में बता चुके हैं। और यहां पे जैसा पॉपुलेशन इन्वर्शन होता है वो सारी चीजें हम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं। जब इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड से वैलेंस बैंड में मूव करता है तो इलेक्ट्रॉन के होल के साथ कंबाइन होता है, फोटॉन रिलीज होता है। तो ये सारी चीजें आपको एक्सप्लेन की जा चुकी हैं। चूंकि हमारा एम है आपको एक नोट्स प्रोवाइड कराना, इसके उसमें ये वर्किंग आपको दिखाई गई है। हमने आपको वर्किंग पहले ही एक्सप्लेन कर दिया है, चूंकि ये थ्योरेटिकल पार्ट है इसलिए इसमें शॉर्टकट में आपको एक्सप्लेन किया जा चुका है। यहां से इसका आप इसको नोट करके एग्जाम में आप लिख सकते हैं। ये भी वर्किंग का ही एक पार्ट है। अब इसमें इस तरह से सेमीकंडक्टर मटेरियल को सिलेक्शन किया जाता है कि जो इससे जो Laser लाइट मिलता है वो अल्ट्रावायलेट रीजन का हो या इंफ्रारेड रे का हो, इस तरह से इसमें हम सेलेक्ट करते हैं।
इसमें इसकी कुछ मेरिट्स है, प्रॉपर्टी है। सेमीकंडक्टर डायोड की किसकी वर्किंग काफी सिंपल होती है। ये जैसे पीएन जंक्शन डायोड की वर्किंग होती है उसी तरह से semiconductor laser की भी वर्किंग होती है। इसकी इफिशियंसी हाई होती है, इसकी साइज कम होती है, ये इसकी प्रॉपर्टी है। इससे जो वेवलेंथ इमिट होता है उसका रेडिएशन लगभग 1.06 माइक्रोमीटर रेंज का हो सकता है। ये कंटिन्यूअस, सी डब्ल्यू का मतलब कंटिन्यूअस वेव में या कि पल्स टाइप लाइट को प्रोड्यूस कर सकता है। इसका वॉल्यूम कम होता है, इसका वेट भी कम होता है, इसको एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने में प्रॉब्लम नहीं होती। इसका सर्विस लाइफ लॉन्ग होता है, सर्विस लाइफ लॉन्ग होता है और ये लो पावर लॉस होता है, इसमें पावर लॉस कम होता है, लेकिन इसमें जो पावर कंज्यूम होता है दोस्तों ये इसमें ज्यादा होता है। मतलब जो हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं forward bias PN junction diode को वर्क करने के लिए वो थोड़ा सा अधिक होता है। इसका मेंटेनेंस चार्ज भी कम होता है। तो ये इसके कुछ प्रॉपर्टी हो गई, मेरिट्स हो गया। अब इसके कुछ ड्रॉबैक भी है कि जो Laser लाइट का जो आउटपुट है ये हाईली कोहेरेंट नहीं होता और मोनोक्रोमेटिक भी नहीं होता। नॉर्मली हम जानते हैं कि जो Laser है वो कोहेरेंट होता है और मोनोक्रोमेटिक होता है, लेकिन सेमीकंडक्टर जो Laser है ये हाईली कोहेरेंट नहीं होता और मोनोक्रोमेटिक भी, मोनोक्रोमेटिक होने की जो पॉसिबिलिटी है वो बहुत कम होती है। ये बीम का डाइवर्जेंस भी हो सकता है। जब semiconductor laser जो कि नॉर्मली फाइबर कम्युनिकेशन में यूज करते हैं, इसकी वर्किंग लाइट इमिटिंग डायोड की तरह होती है। लाइट इमिटिंग डायोड, उसमें जैसे लाइट इमिटिंग डायोड में लाइट प्रोड्यूस होता है, ठीक उसी तरह से semiconductor laser में भी लाइट प्रोड्यूस होता है, लेकिन ये लाइट बीम डाइवर्ज हो सकता है। इस लाइट में टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है, चूंकि सेमीकंडक्टर डायोड है इसमें यूज करते हैं और डायोड में टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है, इसलिए semiconductor laser में भी टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है। जो आउटपुट लाइट मिलती है उसमें टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है। अब इसके कुछ यूजेज हो गए। इसका हम सोल्डरिंग में यूज कर सकते हैं, वेल्डिंग में यूज कर सकते हैं, सर्जरी में इसका हम यूज कर सकते हैं, हेयर रिमूवल में इसका हम यूज कर सकते हैं, यूरोलॉजी में इसका यूज कर सकते हैं। जो Laser प्रिंटर होता है इसका भी हम यूज, Laser प्रिंटर में भी इसका हम यूज कर सकते हैं।
इसका सीडी प्लेयर में यूज होता है। और ये जो ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन होता है, इसका भी ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन में भी हम Semiconductor Laser का यूज करते हैं। दोस्तों, जब इस तरह से हम Laser यूज करते हैं तो यहाँ कुछ हमें प्रोटेक्टिंग भी लेनी चाहिए। Laser रूम में या Laser लेबोरेटरी में हमें क्लॉथिंग, ग्लोव्स, स्पेशल गूगल्स, ये सारी चीज पहन करके ही हमें Laser का प्रैक्टिकल करना चाहिए, क्योंकि ये काफी हार्मफुल हो सकता है। Laser रूम में जो वेंटिलेशन है वो भी होना चाहिए। रूम में डार्कनेस भी हो ताकि Laser लाइट कंप्लीट दिखे और डस्ट ना हो, एटमॉस्फेरिक डस्ट नहीं होनी चाहिए, एयर कंडीशनिंग होनी चाहिए, जिससे Laser लाइट, Semiconductor Laser या कोई भी Laser का एप्लीकेशन करते हैं तो उससे कोई लॉस ना हो। तो दोस्तों, ये हो गया आपका Semiconductor Laser. आप हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू वेरी मच। इस समय कोरोना का महामारी चल रहा है, इसलिए घर में रहें, सेफ रहें और घर से ही पूरी स्टडी करते रहें। Thank you.